ओम नमो नारायण। आप सभी का मेरे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम है विजया एकादशी। विजया एकादशी की महिमा और इसके महत्व और तिथि शुभ मुहूर्त के बारे में बताने से पहले आपको ये जानना जरूरी है कि एकादशी व्रत की महिमा क्या है, आखिरकार क्यों एकादशी का व्रत रखा जाता है। हमारे हिंदू धर्म में कुछ प्रमुख व्रत माने जाते हैं, जैसे पूर्णिमा, अमावस्या, नवरात्रि, महाशिवरात्रि और एकादशी का। इन सभी व्रतों में जो सबसे प्रमुख, सबसे उत्तम व्रत माना जाता है वो माना जाता है एकादशी का। एकादशी का व्रत सबसे ज्यादा कठिन माना जाता है क्योंकि इसमें पूरे तीन दिन तक नियमों का पालन करना होता है। और एकादशी का व्रत रखने से अगर कुंडली में चंद्रमा कमजोर स्थिति में है, जब किसी की कुंडली में चंद्रमा कमजोर स्थिति में होता है तब ऐसे लोगों को मानसिक तनाव बना रहता है। जल्दी जल्दी ऐसे लोग नाराज हो जाते हैं, जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं, अपने आप ही दुखी हो जाते हैं, बिना किसी कारण के परेशान होने लगते हैं, या ऐसे लोगों को हर समय शारीरिक समस्याएं घेरे रहती हैं। तो अगर एकादशी का व्रत ऐसे लोग रख लें तो न केवल उनके मानसिक तनाव दूर होंगे बल्कि उनकी शारीरिक स्थिति पर भी इसका बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है। वैसे तो हर एकादशी का अपना अलग ही महत्व है। हर एकादशी अपने आप में एक अलग ही पुण्य देने वाली है। एकादशी का व्रत रखने से व्यक्ति के अगले पिछले सभी जन्मों के पापों का प्रायश्चित हो जाता है, सारे पाप क्षमा हो जाते हैं और ऐसा व्यक्ति जिसने अपने जीवन में एकादशी के व्रत रखे हैं उसे अंत समय में मोक्ष की प्राप्ति होती है। अगर किसी की कुंडली में किसी भी ग्रह से कोई अशुभ प्रभाव देखने को मिल रहा हो तब भी ऐसे में एकादशी का व्रत रखने से ग्रहों के प्रतिकूल या बुरे प्रभाव को काफी हद तक कम किया जा सकता है। हिंदी पंचांग के अनुसार ग्यारहवीं तिथि को एकादशी का व्रत रखा जाता है। ऐसे में फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी, जिसका नाम विजया एकादशी है, जैसा कि इसका नाम है ऐसा ही इसका महत्व भी होता है। इसलिए विजया एकादशी के दिन जो भक्त सच्चे मन से भगवान विष्णु की पूजा करता है, भगवान श्री राम की पूजा करता है, उनको हर काम में सफलता प्राप्त होती है, उनके शत्रुओं पर उन्हें विजय प्राप्त होती है। विजया एकादशी का व्रत रखने से बड़ी से बड़ी मुश्किलों को आसानी से दूर किया जा सकता है। जीवन में कोई कष्ट है, कोई दुख है तो वो भी एकादशी व्रत के प्रभाव से दूर हो जाते हैं। साल 2022 में जो एकादशी का व्रत है, फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की विजया एकादशी का, इस बार दो तिथि को रहने वाला है। ऐसे में हो सकता है बहुत सारे लोग ये सोचकर परेशान हो कि हमें व्रत किस तिथि को रखना चाहिए। तो सबसे पहली बात तो बता दूं कि जब भी एकादशी की तिथि दो दिन तक होती है तब ऐसे में द्वादशी तिथि युक्त और सूर्योदय व्यापनी तिथि में ही एकादशी का व्रत रखा जाता है, जिसे वैष्णव एकादशी भी कहते हैं। जो व्यक्ति मोक्ष की कामना रखता हो, अपने पापों का प्रायश्चित करना चाहता हो, जन्म मरण के बंधन से दूर होना चाहता हो या जीवन में हर प्रकार के सुख भोगना चाहता हो, ऐसे व्यक्ति को द्वादशी तिथि युक्त एकादशी का व्रत रखना चाहिए।
विजया एकादशी का महत्व इतना ज्यादा है कि इस व्रत को स्वयं भगवान श्री राम ने भी रखा था। रावण से युद्ध करने से पहले उन्होंने इस एकादशी का व्रत विधि विधान से किया था। तब इस व्रत के प्रभाव से ही उन्होंने रावण को मारकर युद्ध में विजय प्राप्त की थी। भगवान कृष्ण ने भी कंस से युद्ध करने से पहले इस व्रत को धारण किया था। धर्मराज युधिष्ठिर ने भी महाभारत का युद्ध प्रारंभ करने से पहले विजया एकादशी का व्रत किया था, जिस कारण उन्हें महाभारत के युद्ध में विजय प्राप्त हुई थी। इसी प्रकार यदि कोई व्यक्ति अपने जीवन में अपने शत्रुओं से परेशान है, अपने जीवन में आ रही बाधाओं से परेशान है, या हर काम में उसे सफलता प्राप्त नहीं होती है, बार बार वो लाख प्रयास करने के बाद भी, लाख मेहनत करने के बाद भी अगर असफल होता हो, तो जीवन में एक बार विजया एकादशी का व्रत अवश्य रखना चाहिए। विजया एकादशी के दिन भगवान श्री हरि की मूर्ति या तस्वीर की स्थापना कर भगवान को पीले फल, पीले फूल और पीले वस्त्र अर्पित करने चाहिए। भगवान श्री हरि को गोपी चंदन का तिलक लगाना चाहिए या आप चंदन का भी तिलक लगा सकते हैं। आजकल जो भी मौसमी फल मिलते हैं, चाहे वो बेर हो, अमरूद हो, अंगूर हो, केले हो, उसका भोग भी आप भगवान श्री हरि को लगा सकते हैं। भगवान श्री हरि के साथ साथ विजया एकादशी के दिन माँ लक्ष्मी जी की भी पूजा अवश्य करनी चाहिए। जिस घर में भगवान श्री हरि के साथ माँ लक्ष्मी जी की भी पूजा होती है, वहां कभी भी आर्थिक समस्याएं नहीं आती। वहां घर में, धन में, रोजी रोटी में बरकत होती है। एकादशी के दिन और द्वादशी तिथि के दिन अपनी सामर्थ्य के अनुसार आप कुछ ना कुछ दान अवश्य करें। पीले रंग की चीजों का ज्यादा से ज्यादा दान करना चाहिए। आप फलों का, अन्न, रुपए, पैसे, किसी भी वस्तु का अपनी सामर्थ्य के अनुसार दान कर सकते हैं। एकादशी का व्रत निराहार रहकर और फलाहार रहकर दो तरह से रखा जाता है, तो जिसकी जैसी सामर्थ्य हो उसके अनुसार आपको व्रत रखना चाहिए। यदि आप फलाहार ग्रहण करना चाहते हैं तो एकादशी के दिन दिन भर उपवास रखकर शाम को पूजा और आरती और व्रत कथा सुनने के बाद में आप फलाहार ग्रहण कर सकते हैं। फलाहार में आप आज के दिन ताजे फल, मेवे, चीनी, कुट्टू, नारियल, दूध, अदरक, काली मिर्च और इसके अलावा साबूदाना या शकरकंद का भी प्रयोग कर सकते हैं। हालांकि बहुत सारे लोग एकादशी व्रत में साबूदाने का प्रयोग नहीं भी करते हैं, तो आपकी जैसी श्रद्धा हो आप उसके अनुसार व्रत रख सकते हैं। एकादशी व्रत में घर में चावल ना तो बनने चाहिए और न ही एकादशी के दिन चावल का दान करना चाहिए। अगले दिन द्वादशी तिथि को आप चावल का दान कर सकते हैं। यहाँ तक कि एकादशी व्रत में भगवान श्री हरि को अक्षत भी नहीं लगाए जाते हैं। कहते हैं एकादशी के दिन जो भी चावल का प्रयोग करता है, चावल का सेवन करता है, उसे अगले जन्म में धरती पर रेंगने वाले कीड़े मकोड़ों का जन्म मिलता है।
एकादशी व्रत के नियमों का पालन दशमी तिथि से ही प्रारंभ हो जाता है। दशमी तिथि को किया गया भोजन शुद्ध सात्विक होना चाहिए, यानी कि बिना लहसुन प्याज का और मांसाहार का प्रयोग तो आपको भूले से भी दशमी तिथि को नहीं करना चाहिए। यदि आपने गलती से मांसाहार का प्रयोग कर लिया है तब आपको एकादशी का व्रत बिल्कुल भी अगले दिन नहीं रखना चाहिए। एकादशी के दिन आप ब्रह्म मुहूर्त में उठें, स्नान आदि से निवृत्त हो, हाथ में जल या पुष्प लेकर व्रत का संकल्प लें, पूजा करें, मंत्रों के जाप के साथ व्रत कथा पढ़ें या सुने और फिर दिन भर उपवास रखते हुए आप अगले दिन यानी कि द्वादशी तिथि को शुभ मुहूर्त में ही अपना व्रत खोलें। ऐसा एकादशी व्रत का विधान बतलाया गया है। आइए अब जान लेते हैं विजया एकादशी की तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। इस बार 26 फरवरी शनिवार और 27 फरवरी रविवार के दिन एकादशी की तिथि रहने वाली है। जो भक्त द्वादशी तिथि युक्त एकादशी का व्रत रखना चाहते हो वे 27 फरवरी रविवार को व्रत रख सकते हैं और जो इस नियम को नहीं मानते वो 26 फरवरी शनिवार के दिन भी एकादशी का व्रत रख सकते हैं। एकादशी की तिथि प्रारंभ हो रही है 26 फरवरी शनिवार की सुबह दस बजकर चालीस मिनट से, जिसकी समाप्ति होगी 27 फरवरी रविवार की सुबह आठ बजकर बारह मिनट पर। क्योंकि इस बार सूर्योदय व्यापिनी और द्वादशी तिथि युक्त एकादशी 27 फरवरी रविवार की सुबह ही समाप्त हो रही है, ऐसे में आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। 26 फरवरी को जो लोग व्रत रखेंगे उस दिन सूर्योदय का समय रहेगा सुबह छह बजकर चौवन मिनट, सूर्यास्त का समय रहेगा शाम छह बजकर चौबीस मिनट पर। 27 फरवरी को एकादशी का व्रत रखने वाले भक्तों को दशमी तिथि का पालन 26 फरवरी से ही करना चाहिए और जो 26 फरवरी को व्रत रखेंगे उन्हें 25 फरवरी से दशमी तिथि का पालन करना चाहिए। द्वादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 27 फरवरी रविवार की सुबह आठ बजकर तेरह मिनट से, जिसकी समाप्ति होगी 28 फरवरी सोमवार की सुबह पाँच बजकर बयालीस मिनट पर। इस बार द्वादशी तिथि भी सूर्योदय से पहले ही समाप्त हो रही है। ऐसे में आपको कुछ बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए। 27 फरवरी रविवार को सूर्योदय का समय रहेगा सुबह छह बजकर चौवन मिनट पर और सूर्यास्त का समय रहने वाला है शाम छह बजकर पच्चीस मिनट पर। जो लोग 26 फरवरी को एकादशी का व्रत रखेंगे उनके लिए द्वादशी तिथि का जो शुभ मुहूर्त रहने वाला है व्रत पारण का, वो रहेगा 27 फरवरी की दोपहर एक बजकर पैंतालीस मिनट से शाम चार बजकर एक मिनट तक। ऐसा इसलिए क्योंकि सुबह के समय हरिवासर का समय रहेगा और हरिवासर के समय कभी भी द्वादशी तिथि में व्रत नहीं खोला जाता। हरिवासर का समय बीत जाने के बाद ही व्रत खोला जाता है। जिन्होंने द्वादशी तिथि युक्त एकादशी का व्रत 27 फरवरी को रखा है उनके लिए 28 फरवरी सोमवार को सुबह छह बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर नौ बजकर छह मिनट तक का समय व्रत पारण का रहने वाला है। ये थी आज की जानकारी। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप सुनना चाहते हैं विजया एकादशी की व्रत कथा और जानना चाहते हैं संपूर्ण पूजा विधि के बारे में, तो इस चैनल पर आगे आने वाली वीडियोस को आप जरूर देखिएगा, जिसके लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर सकते हैं।